दूस्तो गोरकपूर सिल्ली कुडी एक्सप्रेसवे जिसे बिहार का गेमचेंजर प्रजेक्ट भी बताया जा रहा है वैसे तो ये उत्तर परदेश बिहार और वेश्ट बंगाल तीनों राजियों से होकर गुजड़ेगा लेकिन इस एक्सप्रेसवे से बिहार के हजारों लोगों की उमीदे जुड़ी है क्योंकि ये एक्सप्रेसवे 80% बिहार से होकर ही गुजड़ेगा तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये प्रोजेक्ट इतना सलो क्यों हो गया भूमी अधिगरहन में सरकार को क्या प्रोब्लम आ रही है इसका नया रूट उत्तर परदेश बिहार और वेश्ट बंगाल के किनकिन गाओं और सहरों से होकर गुजड़ेगा भूमी अधिगरहन कभी स्टार्ड होगा और सबसे बड़ा सवाल कि इस प्रोजेक्ट की कॉम्पलेटीशन डेट 2025 बताई गई है और अभी तक भूमी अधिगरहन सुरू भी नहीं हुआ है तो क्या ये 2025 तक पूरा हो जाएगा नमस्कार दोस्तों मैं विकास और आप देख रहा है और इंडिया फियर्ज द्रसल गाइस यूपी बिहार और बंगाल ये तीनों घनी अवादी वाले छेत रहें ऐसे में यहापर जितने भी एक्सप्रेसवे लॉंच होते थे उनमें से आधा से ज़्यादा अधूरा रहा जाता था क्योंकि भूमी अधिगरहन ही नहीं हो पाता था लोग किस कर देते थे जिससे की प्रोजेक्ट बस सपना बन कर रहा जाता था सहरों में लोग अपना जमिन देना नहीं चाहते हैं इसी प्रोबलम का सोलिशन लाए हमारे सलक परिवन मंतरी नितिन गटकरी ने नितिन गटकरी ने कहा कि जहां पर ज़्यादा आवादी है जहां सहर बसा है वहांजे हम एक्सप्रेसवे पास नहीं करेंगे बलकि सहर और घनिवादी वाले इलाकों को छोड़ कर बगल से एक्सप्रेसवे को क्रोस किया जाएगा गोरकपुर सिल्ली गुडी एक्सप्रेसवे में भी यही किया गया नितिन गटकरी ने प्रस्ताओ दिया कि एक्सप्रेसवे का निर्मान आवादी वाले इलाकों से दूर किया जाए ताकि भूमी अदिग्रहन में प्रोब्लम ना हो और पैसे भी बचे अगर कोई एक्सप्रेसवे सहर से गुजरता है और लोगों की जमीने जाती है तो जाहिड सी बात है कि ज़्यादा पैसे देने होंगे इसलिए इसे अवादी वाले इलाकों से हटा कर बनाया जाए नाही के निदेसक ने बताया कि प्रात्मिक सरवे के बाद जिन गाओं में भूमी अदिग्रन परस्तावित किया गया था उन्हें चिन्नित कर लिया गया है लेकिन इसमें चेंजिंग हो सकती है एक्सप्रेसवे को देखते हुए 60 से लेकर 100 मीटर की चोडाई में जमीन का अ 15 घंटे का समय लगता था बताया जा रहा है कि जब गुरकपूर सिल्ली गुडी एक्सप्रेसवे चालू हो जाएगा तो 640 किलोमीटर की दूरी 519 किलोमीटर हो जाएगी और 15 घंटे का समय 9 घंटे हो जाएगा आपको बता दे कि ये भारत नेपाल सीमा और मजूदा एनेस 27 के समानतर चलेगा भारती राष्टी राजमार्क प्राधिकरन द्वारा 2021 में गुरकपूर सिल्ली गुली एक्सप्रेसवे की घंटाया गया था कि एक ग्रिन फिल्ड एक्सप्रेसवे होगा का बजट 32,000 कोल रुपईया तै किया गया था पर कहा गया था कि इसे 5 पैकेज म हो रही है नितिन गटकरी चा ले तो एक साल में भी बनकर तैयार हो जाएगा लगीन नितिन गटकरी का इस पर फोकस नहीं है अभी एक रिजन ये भी हो सकता है कि तो इसमें देरी हो रही हो रही है चुकि एक्सप्रेस वे 519 km लंबा है जिसमें से 416.2 km सिरीभ विहार से ग बंगाल में 18.97 किलो मेटर की दूरी तै करेगा ये गोरकपूर के रिंग रोड से श्टार्ड होगा और बिहार के गोपाल गंज में परवेश करेगा और अंत में पस्चिम बंगाल के डारजलिंग जीले के सिल्ली गुड़ी में समाप्त होगा ये यूपी के तीन सहरों से होक गुजरेगा गोरकपूर, देवरिया, कुशी नगर और बिहार में नौ सहरों से होकर गुजरेगा गोपाल गंज, मोतिहारी, सिभर, सीतामडी, दर्बंगा, मधुबनी, सुपोल, फोरवेश गंज और किसन गंज इसके बाद पस्चिम बंगाल के तीन सहरों से होकर गुज जा रही है, और गोरकपूर से पंजाब तक इसे कनेट किया जा सकता है, यानि कि ये पूरे उत्तर भारत को पुरवत्तर भारत से कनेट करेगा, आप सोच सकते हैं गाइस, ये कितना महत्वकांची परजेक्ट होने वाला है, ये पंजाब देली से सुरू होगा, और यूप पी बिहार सीमा तक सडक का निर्मान किया जाएगा, चुकि ये एक्सप्रेजबे बिहार में सबसे ज्यादा गुजरेगा, इसलिए बिहार में तीन पैकेज में से बनाया जाएगा, पहले पैकेज में अररिया जीले के फुरवेस गंज में, जो पूरव पस्चिम गलियारा उस जक्षन तक रोट का निर्मान किया जाएगा जो दूसरे पेकेज में किसंगन जीले में जो राश्टी राजमार्ग 327 है वहां से बियार पश्चिम मंगाल सीमा तक सड़क का निर्मान किया जाएगा तिसरा पेकेज अबी टीबी यह है यानि कि टूबी एनाउंस तिसरा एनाउंस नहीं हुआ है पस्चिम मंगाल में भी एक package है जहां बागडोगरा डार्जिलिंग जीले में एनेस 27 यानि की पूर पस्चिम गलियारा तक बनाये जाएगा तो ये थी इस expressway की full detail जनकारी अगर इससे related कोई बड़ी update आती है लाइक भोमी अधिगरन अगर इस्टार्ड होता है तो मैं new update पर वीडियो लाऊंगा वैसे आपको क्या लगता है क्या ये 2025 तक बनकर तैयार हो जाएगा अपने राइकौन बक्स में जरूर दीजिए अगर मैं अपनी opinion दू तो मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर राजनेतिक हो रही है अगर बिहार में मोधी गोबर्मेंट आती है तो हो सकता है कि इसे एक साल में ही पूरा कर लिया जाए ये सारी चीजे उन लोगों के हाथ में है बाकी बिहार के बारे में क्या ही कहा जाए वहाँ 1700 कोड़ोड के पूल हवा में उड़ जाते हैं नौ ठैंक्स पर वा